जय सिया राम, जय हनुमान। आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि राम नाम का जो जाप करते हैं उनको श्री राम जी की कृपा से ये चार सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। श्री राम जी जिन पर अपनी कृपा करते हैं उनको अपनी शक्तियों में, अपनी हर प्रकार की संपत्ति में उसको भागीदार बना लेते हैं, साझेदार बना लेते हैं। लेकिन भगवान से वो चीजें प्राप्त कैसे हों, उन्हें कैसे आगे किया जाए जिससे कि हमारे जीवन में उन्नति हो। सबसे पहले तो हमें राम नाम के जाप में विश्वास होना चाहिए। जितना ज़्यादा आपका विश्वास प्रबल होगा उतनी ज़्यादा राम जी आप पर कृपा करेंगे, राम नाम आप पर कृपा करेगा। सच मानना इस बात को। संसार में ये कलिकाल चल रहा है, इस कलिकाल में बस प्रभु श्री राम जी का एकमात्र नाम सहारा है जो कि हमें इस भव सागर से मुक्त कर सकता है, इस भव सागर से मुक्ति दिला सकता है और हमारे जीवन में हर प्रकार की समृद्धि, खुशियां ला सकता है। साधना करने के लिए हमें किसी साधन की आवश्यकता नहीं होती है। साधना करने के लिए हमें साध्य देव की आवश्यकता होती है, अपने साध्य की आवश्यकता होती है। अगर आपके इष्ट मजबूत हैं, आप पे कृपा करने वाले हैं और आप उनके लिए हर प्रकार की मुश्किलों को सहन करने, करने वाले हैं, तो समझ लीजिए कि आप पर भगवान कृपा करने वाले हैं। भगवान तो अहेतुकी दयालु हैं, वो तो हर किसी पर कृपा करते हैं, तिनके से तिन से तिनके पर और बड़े से बड़े जीव पर प्रभु की बराबर दया है। क्योंकि हमारे जो प्रभु श्री राम जी हैं वो समदृष्टि हैं, यानी कि सबको समानता से देखते हैं। उनके लिए ना कोई प्रिय है ना कोई अप्रिय है, लेकिन वो सबसे ज्यादा जो प्यार करते हैं वो अपने भक्तों से, अपने दासों से करते हैं, जो भगवान के आश्रित रहते हैं। भगवान के सिवा उनको कोई भी चीज, कोई भी वस्तु अच्छी नहीं लगती है, तो भगवान उन पर अपनी कृपा करते हैं और उन्हें अपनी आ, दुनिया में या फिर अपने अंदर उनकी एक विशेष जगह बनाते हैं और उनसे जन कल्याणार्थ कुछ करवा देते हैं। ऐसे प्रभु श्री राम जी हमारे जीवन में लीला करते रहते हैं। लेकिन हमको इस चीज में आगे बढ़ने के लिए, इन चीजों को प्राप्त करने के लिए नाम बल की आवश्यकता होती है। जैसे जैसे आपका नाम बढ़ता जाता है, आपके आराध्य देव के प्रति आपका भाव भी जागृत हो जाता है। यानी कि जो आपके आराध्य देव हैं, आप उनके नाम का जाप करेंगे तो नाम के जाप के फल स्वरूप आपको उनका जो चित्र है, उनका जो स्वरूप है, आपके नेत्रों के सामने दिखाई देने लग जाएगा और वो आप पे कृपा करने लग जाएंगे। क्योंकि अगर किसी वस्तु का जब तक कोई नाम नहीं होता है तब तक उस वस्तु की कोई पहचान नहीं होती है।
अगर किसी चीज का कोई नाम है तो उसी से उसकी पहचान है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर आप मान लीजिए, अगर नदी का नदी नाम नहीं होता तो कौन जानता कि ये क्या है। इसी तरह से अमरूद का फल है, उस अमरूद के फल का अमरूद नाम नहीं होता तो उसे कौन जान पाता। इसी तरह से अगर भगवान को जानना है तो नाम का सहारा लेना होगा, क्योंकि नाम जो है वो नामी को आपके अधीन कर देता है, आपके लिए सुलभ बना देता है उनके पास जाने के लिए। जो सबसे जाप करने की सिद्धि प्राप्त होती है तो वो जाप करने की सिद्धियां आपके अंदर से जागृत होती हैं। आप बैखरी वाणी से जाप करिए, जैसे कि हम बोल रहे हैं, बैखरी वाणी से जाप करिए, सीताराम जय हनुमान, सीताराम जय हनुमान, या फिर जो भी आप मंत्र जाप करते हैं, जो भी आपके इष्ट हैं। फिर जैसे जैसे आपकी बैखरी वाणी सिद्ध होती जाएगी तो आपका भजन में, भगवान की पूजा पाठ में, उनके मंदिर में जाना, उनके दर्शन करना, उनकी लीला धाम में विश्वास जागृत होता है और एक उत्कंठा, एक उत्साह आपके अंदर वर्धमान होता है कि प्रभु के चरित्रों को हम देखें, प्रभु ने कैसे वो चरित्र किए थे। आपकी रोमावली खड़ी होती है, नेत्रों से अश्रु आने लग जाते हैं, एक रोमांच आपके अंदर जागृत हो जाता है। तब बैखरी वाणी आपकी सिद्ध हो जाती है तो फिर आप मध्यमा वाणी में प्रवेश कर जाते हैं। यानी कि मध्यमा का जो जाप होता है, जो तालु के मध्य में एक छोटी जीभ होती है जिसको योगी महात्मा जन जो होते हैं उससे रसास्वादन करते हैं, अमृत पान करते हैं, तो उस जगह से आपका जाप शुरू होता है। फिर वहां से अजपा जाप का मार्ग आपका खुल जाता है, आपका अजपा जाप चलने लग जाता है। सच मानिए, आपके जीवन में ऐसे ऐसे चमत्कार अजपा जाप के माध्यम से होते हैं। कोई आपके साथ कुछ भी कर रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, सबके लिए प्यार के भाव जागृत होते हैं और भगवान के रूप लीला धाम में आपका मन लगने लग जाता है। एकांत में प्रभु के भजन करना, उनके चरित्रों का स्वाध्याय करना, उनकी लीलाओं का चिंतन करना, ये स्वभाव आपका बन जाता है। जब आपका जाप जो है वह पश्यंती वाणी में जाता है तो आपका भगवान से जुड़ाव हो जाता है। फिर आपसे भगवान बातें करते हैं, आपकी बातों का जवाब देते हैं, आपको दिखाई देते हैं और वह लीला जो करते हैं उन्हें आप स्पष्टता से समझने लग जाते हैं। जो सबसे पहली सिद्धि प्राप्त होती है साधक को राम नाम के जाप से, वह यह होती है कि उसके अंदर एक ऊर्जा शक्ति, एक तेज शक्ति जागृत हो जाती है। यानी कि उसके अंदर एक ऐसी आकर्षण शक्ति आती है जो कोई भी उसे देख लेता है एक बार तो फिर उसके नाम का, रूप का और उसके सत्संग का वह दीवाना हो जाता है। जो दूसरी सिद्धि होती है राम नाम के जाप की, वह यह होती है कि आपका एक कार्य को करने के लिए लंबे समय तक मन करने लग जाता है, यानी कि आप पवित्रता से उस काम को करते हैं, बुरे मार्गों से दूर हो जाते हैं। और जब कोई व्यक्ति या कोई साधक एक कार्य को लंबे समय तक करता है, एकाग्रता के साथ करता है, तो फिर उसका वह कार्य सिद्ध हो जाता है। आपको हर प्रकार की खुशियां मिलना शुरू हो जाती हैं। जो तीसरी सिद्धि मिलती है, आपको संकल्प की सिद्धि प्राप्त हो जाती है। आपने देखा होगा बहुत से बड़े-बड़े संत हैं, वो किसी के पास कुछ मांगने जाते हैं या कुछ किसी से कहने जाते हैं? नहीं जाते। उनका तो भगवान के प्रति भरोसा है, उनका श्री राम जी के प्रति इतना भाव उदार हो गया है कि वो प्रभु से प्रार्थना करते हैं और प्रभु उनको पूरा कर देते हैं, क्योंकि उनकी संकल्प शक्ति इतनी जोरदार, इतनी शक्तिशाली हो गई है नाम जाप के प्रभाव से। जो तीसरी शक्ति मिलती है वह यह मिलती है कि आपके अंदर, अ, दूसरों की बातों को समझने की क्षमता आ जाती है, यानी कि कौन क्या कह रहा है, मेरे बारे में क्या सोचता है, या फिर दूसरे की मन की बात जानने की आपको सिद्धि मिल जाती है। लेकिन साधक इन चीजों पर रुकता नहीं है, क्योंकि सिद्धियां, रिद्धियां, प्रसिद्धि ये सब जाप के दौरान आती हैं, उसे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। लेकिन जो एक सच्चा भक्त होता है, जिसे परमात्मा की प्राप्ति करनी है, वह इन चीजों पर ध्यान नहीं देता है। नाम भगवान भी उसे इससे निकाल ले जाते हैं। जो इच्छा करिहो मन माही, प्रभु प्रसाद कछु दुर्लभ नाही। प्रभु के प्रसाद स्वरूप आपको हर चीज मिल सकती है। ऐसी कौन सी चीज है वो चीज आपको प्राप्त नहीं हो सकती, क्योंकि प्रभु का नाम उनके, अ, लिए जीना, उनके लिए मरना, उनके लिए सारे कार्य करना एक तरह की सिद्धि का ही कार्य करती हैं और आपके जीवन में परिवर्तन उससे आना शुरू हो जाता है। जो चौथी सिद्धि आपको प्राप्त होती है वह यह होती है कि आपकी वाणी के अंदर एक आकर्षण शक्ति आ जाती है। यानी कि कोई अगर आपके सामने बैठा हुआ है, आपकी बातों को सुन रहा है, आपसे सत्संग कर रहा है, वार्तालाप कर रहा है, तो आपके जो शब्द हैं उसके हृदय को विदीर्ण कर देते हैं। यानी कि उसके हृदय के अंदर वो चीजें बैठ जाती हैं और वह चीजें जब उसके अंदर बैठ जाती हैं तो फिर उसको उन चीजों में प्राप्ति करने के लिए कोई सुलभता नहीं होती। जिसकी तरफ वह कृपा की दृष्टि से देख लेता है, जिसकी तरफ वह दृष्टि गोचर करके एक बार भाव से देख लेता है, वह उसका भक्त बन जाता है और वह भी राम नाम के जाप से जुड़ जाता है, प्रभु श्री राम जी का भक्त बन जाता है। तो ये कुछ, अ, सिद्धियां होती हैं जो कि राम नाम के जाप से आपको प्राप्त होती हैं। आशा है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। जय सिया राम, जय जय हनुमान।